So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, यदि आप लोग jee main के एग्ज़ाम दिए हैं तो मैं आज के वीडियो में बताऊंगा कि यदि आपको जेईई में इतना मार्क्स आया है तो आपको कितना परसेंटाइल बनने वाला है। तो फ्रेंड्स, यदि आप लोग का यदि 31 से लेके 40 जो कि मार्क्स आया है जेईई मेन में, तो आपको जेईई मेन का परसेंटाइल बनने वाला है जो कि 58 से लेकर 71 के बीच, जो कि यहाँ पर पॉइंट के बाद वैल्यू भी देख लीजिएगा। यदि 41 से लेकर 50 के बीच यदि आया है जेईई मेन में मार्क्स तो आपका 73.2870 से लेकर 80.9821 बनने वाला है। उसके बाद यदि आपको 50 से 60 मार्क्स आया है तो आपको मैं बता दूं कि 82 से लेकर 86 आपको बनने वाला है जेईई मेन में परसेंटाइल। यदि 61 से लेकर 70 के बीच यदि आपको जेईई मेन में मार्क्स आया है तो आपको 87 से लेकर 90 परसेंटाइल बनने वाला है। उसके बाद आप परसेंटाइल के बाद वैल्यू भी देख लीजिएगा पॉइंट में। उसके बाद 71 से लेकर 80 के बीच यदि जेईई मेन में मार्क्स आता है तो आपको 91.0721 से लेकर 93.1529 बनने वाला है। उसके बाद यदि आपको जेईई मेन में मार्क्स 81 से लेकर 90 आता है तो आपको जेईई मेन में परसेंटाइल 93.4712 से लेकर 94.7494 बनने वाला है। यदि आपका जेईई मेन में 91 से लेकर 100 के बीच यदि मार्क्स आता है तो आपको जेईई मेन में परसेंटाइल बनने वाला है 94.9985 से लेकर 96.0648 तक। यदि आपको 101 से लेकर 110 के बीच यदि आपको मार्क्स आता है तो उसके बाद आपको 96.2045 से लेकर 96.9782 आपको जेईई मेन में परसेंटाइल बनने वाला है। इसी के अकॉर्डिंग आपको जेईई के परसेंटाइल के अकॉर्डिंग आपको आईआईटी, एनआईटी और अदर स्टेट के जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज मिलता है, तो इसको ज़रूर अच्छा से देखें। और 101 से लेकर 120 के बीच यदि मार्क्स आता है जेईई मेन में तो आपको 97.1429 से लेकर 97.685 बनने वाला है। उसके बाद यदि 121 से लेकर 130 के बीच यदि मार्क्स आता है जेईई मेन में तो आपको परसेंटाइल 97.8112 से लेकर 98.254 बनने वाला है। यदि आपको 131 से लेकर 140 के बीच आता है तो आपको 98.3174 से लेकर 98.6669 बनने वाला है। उसके बाद आप नीचे देखते हैं तो नीचे 141 से लेकर 150 के बीच यदि आपको जेईई मेन में मार्क्स आता है तो आपको बनने वाला है 98.7323 से लेकर 98.9902।
उसके बाद यदि 151 से लेकर 160 के बीच यदि आपको jee main में मार्क्स आता है तो आपको percentile 99.0264 से लेकर 99.2397 बनने वाला है। उसके बाद 161 से लेकर 170 के बीच यदि आपको jee main में मार्क्स आता है तो आपको 99.2720 से लेकर 99.4312 बनने वाला है। यदि 171 से लेकर 180 के बीच यदि आपको मार्क्स आता है तो आपको 99.4569 से लेकर 99.5731 बनने वाला है। तो आप इसके अकॉर्डिंग आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि हमारा इतना मार्क्स आया तो इतना percentile बनेगा और इसी के अकॉर्डिंग आपको इंजीनियरिंग में एडमिशन होगा। अब मैं बात कर लेता हूँ 181 से लेकर 190 के बीच यदि आपको आता है तो आपको 99.5973 से लेकर 99.6885 बनने वाला है। उसके बाद 191 से लेकर 200 के बीच यदि आपको आता है तो आपको percentile बनने वाला है 99.7108 से लेकर 99.7824। उसी तरह देख सकते हैं 201 से लेकर 210 के बीच यदि आपको मार्क्स आता है तो आपको percentile बनने वाला है 99.795 से लेकर 99.8445। उसके बाद 211 से लेकर 220 यानी कि यदि आपको इतना jee main में मार्क्स आता है तो आपको percentile बनने वाला है 99.8516 से लेकर 99.8937। उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं, स्क्रॉल करके चल जाते हैं और लास्ट में आपको यदि 300 से लेकर 281 के बीच आपको jee main में मार्क्स आता है तो आपको 100 जो कि मार्क्स percentile बन जाएगा jee main में 100 से लेकर 99.998 के बीच बनने वाला है। इसी के अकॉर्डिंग आप ऊपर से देख लीजिए। और यदि आप इस PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में link दिया हुआ है, तो वहाँ पर आपको इस वेबसाइट पर जो कि मिल जाएगा। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं। Thank you so much friends.